नमस्कार दोस्तों मैं आप सब का चीर परिचीत दोस्त पुनहुपस्थित हूं दोस्तों आप सभी की सेवा में एक नई और शद ही ले करके जो आप सब के लिए बेहत कारगर सावित होने वाली है दोस्तों बेहत लावकारी सावित होने वाली है जी हाँ दोस्तों आज हम बा सब्सक्रावीत रख्ट रस्त्रावा दान्तों की सफाई सर्दी जैसे अन् fit käytt फोप होती है यह हमेशा हरा रहने वाले पेंड्ट तमाल भिरिक्ष ब्लकष। के पत्ते हैं इसको तमाल पत्र यानि कि तेज पात या तेज पत्ता कहते हैं दोस्तों तेज पात मसाले के रूप में उपयोग किया जाता है दोस्तों यह सिक्किम हिमालय मरीपूर और अरुनाचल प्रदेश में पैदा होता है तेज पात पेड़ से पत्ते तोड़कर धूप में सुखा कर पंसारी के दुकानों प और बेचे जाते हैं तेजपत्ता में दर्द नाशक एंटी ऑक्सिडेंट गुण होते हैं तेजपत्ता मधूर कुछ तिक्षण उष्ण चिकना तैलिय होता है वात कफ नाशक और पाचक होता है आयुर्वेद में अनेक गंभी रोगों में इसके उप्योग किये जाते हैं मधूमेह में तेजपत्ते का प्रयोग जिहां दोस्तों तेजपत्त को फीस कर बहुत बारिक चून बना लें इसकी एक चमच नित्ते तीन बार पानी में फंकी लेने से यारी पानी के साथ फंकी लेने से मधूमेह के रोगी को शिघर लाव होता है रत में से शरकरा की मातरा शिगर ही घड़ जाती है दोस्तों रात को एक चमच तेजपात का पाउडर एक काँच के गिलास में डाल कर तीन चोथाई गिलास पानी से भर कर चमच से अच्छी तरह लाएं और ढख कर रख दें सवेरे उस गिलास के पानी पर जैली जैसी परत जमी हुई दिखेगी आपको इस परत को हटा कर फेंक दीजिए और पानी को मलमल के कपड़े से चान कर पिएं इसके बाद आधा घंटा कुछ भी न खाएं नहीं पिएं दोस्तों रात को पीसी हुई हल्दी आधा चमच सोते समय एक कप पानी में घोल कर पिएं इसके बाद ठंडा पानी या दूद न पिएं यह प्रयोग लंबे समय तक करते रहें मधु में नियमत्रेत हो जाएगा दोस्तों स्मरा शक्तिवर्धक जहां दोस्तों अलजाइमर्स में उप्योगी तेजपात मस्तक पोशक है जहां दोस्तों तेजपत्ता एसिटील को लाइनेस्टेरे नमक खतरनाक एसिड को बनने से रोकता है जो मस्तिश्क के संदेश वाहक हर्मोन उस्टियो केलसिन को तोड़ने का काम करता है तेजपत्ता को नित्ते खाये जाने वाले भोजन में शामिल करें इससे स्मरण शक्ती बरहेगी और अलजाइमर्स बिमारी पर नियंतरन होगा बांजपन गर्वस्त्राव की चिकित्सा कभी कभी किसी स्त्री को गर्वधारण में बहुत ही प्रोब्लम होती है दोस्तों बांजपन की समस्या का सामना करना पड़ता है किसी को गर्व ठहर ने के बाद गर्व वती होने के बाद इसी प्रकार तेजपात पाउडर की फंकी कुछ महीने लें इस प्रकार तेजपात से गर्व संबंधी दोश दूर होकर गर्वधारण में शहायता मिलती है स्तन वर्धक तेजपात पाउडर की फंकी लेने से जिन इस्त्रियों के अस्तन बहुत छोटे पतले होते हैं उनके अस्तनों का आकार बढ़कर मोटा हो जाता है तेजपात का तेल किसी अन्यत तेल में मिलाकर मालिश भी करें जुकाम खांसी जहां दोस्तों जुकाम और खांसी में तेजपात कफ जन्यरोगों को ठीक करता है चोथाई चमच तेजपात पाउडर की गर्म पानी से नित्य तीन बार फंकी लेने से सरदी जुकाम और खांसी ठीक हो जाती है दोस्तों तेजपात और छोटी पीपल समान मात्रा में फीश कर आधा चमच चुण को एक चमच शहद में मिला कर तीन बार चाटने से खांसी ठीक हो जाती है जोडों का दर्द, मुत्रल, ज्वराधन, तेजपात के चार पत्ते एक गिलास पाने में उबाले उबलते हुए पाने, आधा रहने पर छान कर नित्ते तीन बार पियें, इससे पेशाब अधिक आता है, ज्वर या बुखार पसीना आकर उतर जाता है तथा पुनह ज्वर नहीं आता, बदन का दर्द ठीक हो जाता है दोस्तों, सिरदर्द जिहां दोस्तों सर्दी या गर्मी में किसी भी प्रकार से सिरदर्द हो, तो तेजपात डंठल सहीद पिस कर, हलका गर्म करके ललाट पर लेप कर दें, दर्द मिती जाएगा रक्त पित यानि कि रक्त स्त्राव होने पर, आपके मुह, नाक, मल, मुत्र, किसी भी रास्ते से अगर रक्त निकलने लगे, तो एक गिलास ठंडे पानी में, एक चमच, पिसा हुआ तेजपात मिला कर, हर दिन घंटे बाद, यानि कि एक घंटे बाद, पीने से रक्त स्त्र बंध हो जाता है दोस्तों, दाटों की सफाई, जेहां दोस्तों, सूखे तेजपत्तों को बारीक पिसकर, हर तीसरे दिन एक बार मंजन करें, इससे दाद चमकने लगेंगे, सर्दी के रोग, सर्दी में, शरीर में दर्द, नाक में सुरसुराहत, चिशींके आना, पानी ग गला बैठना, तालू छिलना, आदी होने पर, दस ग्राम तेज पात कूट कर, तवी पर सेंक कर रख लें, इसका एक भाग, दो कप पानी में, स्वादा नुसार दूध, चीनी मिला कर, यानि कि चीनी अपने स्वाद के कोडिंग मिलाई है, दूध में, और इसे चाई की तर दावाओं, उनको दावाओं की आवश्यक्ता बिलकुल ही नहीं पड़ती है, वे घर में ही उपलब्ध, दालचीनी, तेजपात, आदी के प्रियोग से स्वस्थ हो सकते हैं दोस्तों, तो आज की हमारी आवशद ही रही दोस्तों, तेजपत्ता, अगली बार हम आप सभी से मिलेंगे, एक नई और शद ही ले करके, एक नया नुस्खा ले करके, तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार